अध्याय 4 बहुपद, पॉलिनोमियल्स, अंक्व संख्याएं, डिजिट एंड नम्बर्स आप अध्याय 4 पड़ रहे हैं गोमती की उम्र 14 वर्ष है पिछले दिनों रात का तापमान 10 डिग्री सेल्सियस था आमगाओं की आबादी 6000 है एक बोरी में 30 किलोग्राम चामल है पृत्वी से मंगल ग्रह की दूरी 54.6 मिलियन किलोमिटर है प्रकाश की गती 1,86,000 मील प्रती सेकेंड है ऐसे अनेक बातें बाचित का हिस्सा होती है इन सभी कतनों में 4,14,10,6,000 आधिक संख्याएं हैं जो 0,1,2,5,9 अंकों की मदद से लिखी गई है इन्हें अन्य प्रकार के संख्या संकेतों जैसे रोमन में 1,2,9,10 और आगे भी की मदद से या किसी और संख्या पद्धती में भी लिखा जा सकता है क्या आप किसी और तरह से भी संख्याओं को व्यक्त करने के उधारन दे सकते हैं कुछ और गणिती कतन Some more mathematical statements उपर के सभी कतनों में हमने दूरी, धारिता, आयू, ताप, आबादी, गती, आदी को अंकों वा अंक पद्धती का उप्योग कर संख्या को व्यक्त किया हम कुछ और तरह के कतनों का भी उप्योग करते हैं जैसे किसी वर्ग की भुजा ए है तो उसका परिमाप फोरे होगा एक आयत की लंबाई L और चोड़ाई B है इसका छेत्रफल वा परिमाप पता करो पिता की आयू पुत्र की आयू के दुगुने से 6 वर्ष अधिक है इस कतन को X बराबर 2 Y धन 6 लिखते हैं मूलधन ब्याज आदी के बीच संबन्द साधारन ब्याज बराबर मूलधन गोनित दर गोनित समय बटे 100 दो रेखाएं एक दूसरे से थीटा कोड मनाती हैं इन सभी उधारनों में A, L, B, X, Y, मूलधन, दर, समय, थीटा आदी भी किसी ना किसी संख्या को प्रदशित करते हैं इन्हें अक्षर संख्याएं कहते हैं क्या उपर बताई गई दोनों प्रकार की संख्याओं अंकों में लिखी वँ अक्षर संख्याओं में, व्यक्त संख्याओं में कोई फर्क दिखाई पड़ता हैं एक फर्क तो यह है कि 5, 14, 10 आदी को अंकों में लिखा गया है जबकि A, L, B, X, Y, दर, समय, थीटा आदी को वर्ण माला के अक्षरों से व्यक्त किया गया है दूसरा अंतर यह है कि पहले प्रकार की प्रतेक संख्याओं का एक निश्चित मान है जबकि अक्षर संख्या के मान अलग-अलग संदर्भू में अलग-अलग हो सकते हैं क्या कोई बात इन में समान भी है? सोचिए, आप कहां-कहां अक्षर संख्याओं का उप्योग करते हैं क्या अक्षर संख्याओं में भी जोडने, घटाने, गुणा, भाग की संक्रियाएं हो सकती हैं। पिछली का अक्षाओं में संख्याओं के कई उधारन आपने देखे होंगे, जिनमें अक्षर संख्याओं उप्योग में आईं। जैसे 4A, वर्ग मूल 3, A वर्ग बटे 4, A धन, B धन, C, 4 बटे 3, पाई, आर की घात 3, X का वर्ग धन 2X धन 3, कोश्टक में X धन 3, वर्ग मूल X बटे Y, M रिन 9, 2P धन Q, इनमें से प्रत्यक को हम बिजी व्यंजक के रूप में पहचानते हैं, इनमें कुछ एक पदवाले, कुछ दो पदवाले, कुछ तीन पदवाले बिजी व्यंजक हैं, जैसे 4A, वर्ग मूल 3, A का वर्ग बटे 4, चार बटे 3, पाई, आर की घात 3, 5A, X की घात 2, Y, Z, आदी एक पदवाले बिजी व्यंजक हैं, कोश्टक में X धन 3, M, रिन 9, 2P, धन Q, दो पदवाले बिजी व्यंजक हैं, M, रिन 9 में M और रिन 9 दो पद हैं, तथा 2P धन Q में दो पद 2P और Q हैं, इसी प्रकार A धन B धन C, X वर्ग धन 2X धन 3, तीन पदवाले बिजी व्यंजक हैं, यहां A धन B धन C में A पहला, B दूसरा और C तीसरा पद हैं, दूसरे उधारण में X का वर्ग पहला पद, 2X दूसरा पद, और 3 तीसरा पद हैं, क्या आप सोच सकते हैं कि यह दो पद वाले या तीन पद वाले क्यों हैं, जबकि इनसे बड़े बड़े व्यंजक केवल एक पदी हैं, किसी व्यंजक का पद केवल संख्या, केवल अक्षर संख्या या संख्या वह अक्षर संख्या का गुणन फल होता है, कोई व्यंजक ए एक या एक से अधिक पदों से बना होता है किसी वियनजक में धन या रिंड चिन्न से पद निधारित किया जाता है गुणा या भाग चिन्न से नहीं